नमस्कार साथियों, welcome है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो कई सारे बच्चों के लगातार कमेंट आ रहे थे कि HAL अमेठी में जो आईटीआई बच्चों के लिए apprenticeship निकाली गई है, इसके लिए एक्सेल फाइल पे जाके उनको फॉर्म कैसे भरना है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इसके बारे में कंप्लीट डिटेल वाइज जानकारी देने वाला हूँ कि आपको एक्सेल फाइल को कैसे भरना है, क्या-क्या चीज़ें आपको फिलअप करनी है। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी दी जाएगी। तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं। सबसे पहले यहाँ पर देखिए नंबर एक में आपसे पूछा गया है एप्लीकेशन अप्लाइड फॉर, यानी कि आप कौन सी ब्रांच के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उसके बारे में यहाँ पर आपको लिख देना है। सेकंड नंबर से आप पर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर पूछा गया है। तो जिन बच्चों ने apprenticeship India dot G O V dot in पर रजिस्ट्रेशन किया है तो आपको वहाँ पर एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिला होगा, वही आपको रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर लिख देना है। तीसरे स्टेप पे चलते हैं तो यहाँ पर नेम ऑफ कैंडिडेट आपको अपना नाम लिख देना है। चौथे स्टेप में आपको अपने फादर का नाम लिख देना है। पांचवा स्टेप समझ लीजिए, कई सारे बच्चे यहाँ पर गलती कर जाते हैं। अगले स्टेप पे ये सारी जानकारी जो आपको कैसे भरनी है मैं आपको बता दूँ। यदि आपके माता-पिता एच एल में वर्क करते हैं तब आपको यहाँ पर यस करना है, अन्यथा आपको यहाँ पर नो कर देना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए जो यहाँ पर name, PB number, HL division, ये उन बच्चों से पूछा जाएगा जिनके माता-पिता एचएल में काम करते हैं। तो यदि आपके माता-पिता एचएल में वर्किंग नहीं करते हैं तो सिंपली आपको यहाँ पर नो कर देना है, बाकी ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको छोड़ देनी है। छठवें नंबर पे जो डिटेल पूछी गई है, डेट ऑफ बर्थ, आपको यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना कैटेगरी चुन लेना है कि आप जनरल कैटेगरी से आते हैं, O B C S C से आते हैं, एस सी एस टी या फिर आप ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट है, तो आपको यहाँ पर अपनी कैटेगरी सेलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद यदि आप फिजिकल हैंडीकैप्ड हैं तो आपको यस करना है, अदरवाइज़ यहाँ पर आपको नो कर देना है। नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं तो यहाँ पर आपसे जेंडर पूछा गया है, तो आप अपने अनुसार अपना जो जेंडर है यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं तो यहाँ पर आपसे एड्रेस पूछा गया है, आपको अपना बिल्कुल करेक्ट एड्रेस यहाँ पर लिखना है। उसके बाद आपको अपने एरिया का पिन कोड लिखना है, आधार कार्ड नंबर लिखना है, मोबाइल नंबर लिखना है और आपको अपना जो है वो ईमेल यहाँ पर लिखना है। अब ईमेल में क्या है कि आपको वही ईमेल या आईडी यहाँ पर इंटर करनी होगी जिस ईमेल आईडी से आपने apprenticeship India dot G O V dot in पर अपना रजिस्ट्रेशन किया होगा, वही आपको यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी सेलेक्ट करनी होगी। उसके बाद यहाँ पर देखिए नेक्स्ट स्टेप में बात करें तो यहाँ पर आपसे पूछा गया है name of the institution from where you have passed ITI, तो आपने अपना जो आईटीआई है वो कौन से कॉलेज से पास किया है उसके बारे में आपको यहाँ पर डिटेल देनी है। नेक्स्ट में आपसे पूछा गया है ब्रांच ऑफ आईटीआई, आपने कौन सी ब्रांच से आईटीआई कर रखी है उसके बारे में जानकारी देनी है। नेम ऑफ बोर्ड, तो आपको यहाँ पर एनसीवीटी सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपसे year and month of passing ITI, आपने आईटीआई कौन से साल में और कौन से महीने में पास किया है उसके बारे में जानकारी देनी है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में बात करें तो आपके जो हाई स्कूल में एग्ज़ाम हुए थे वो टोटल कितने नंबर के हुए थे यहाँ पर इंटर कर देना है। नेक्स्ट स्टेप में चलते हैं तो अगले स्टेप में पूछा गया है कि आपने हाई स्कूल में कितने नंबर प्राप्त किए हैं उसके बारे में जानकारी देनी है। इसी प्रकार आपका आईटीआई में कुल कितने नंबर का एग्ज़ाम हुआ था और आपको उसमें कितने नंबर मिले हैं उसके बारे में जानकारी देनी है। और यहाँ पर 24 नंबर पर जो आपसे पूछा गया है कि क्या आप पहले कहीं apprenticeship कंप्लीट कर चुके हैं या फिर आपने कहीं बीच में apprenticeship करते हुए रिज़ाइन दे दिया है या फिर आपको निकाल दिया गया है, तो यहाँ पर सिंपली आपको नो ही करना है, यस आपको बिल्कुल नहीं करना। यदि आप यस कर देंगे तो आपका फॉर्म जो है वो रिजेक्ट हो जाएगा। तो ये थे स्टेप जिसके माध्यम से जो है आप इसका फॉर्म जो है वो बड़ी आसानी से अप्लाई कर पाएंगे। और एक इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि जब आप ये सारी डिटेल भर लेंगे तो यहाँ पर इस समय एप्लीकेशन स्टेटस इनकम्प्लीट दिखा रहा है। जब ये सारी जानकारी आप सही से भरेंगे तो यहाँ पर एप्लीकेशन स्टेटस जो है वो आपका कंप्लीट दिखा देगा। और यहाँ पर आपको एक बात और याद रखनी है कि इस एक्सेल फाइल का जो नाम है वो आपको अपने apprenticeship India dot G O V dot in पर जो आपने रजिस्ट्रेशन किया था वही नंबर से इस फाइल का नाम जो है आपको रखना होगा। बाकी आपके मन में कोई भी डाउट रह जाता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। बाकी एक्सेल फाइल की जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। उम्मीद करता हूँ दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और अपने सभी दोस्तों तक वीडियो को शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी और इम्पोर्टेंट टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।